आज हम पढ़ेंगे लाइट टार्म और अनलाइट टार्म देखें दोस्तों अलजबिक एक्स्पेशन को एडिया सब्टेक्ट करने के लिए लाइट टार्म और अनलाइट टार्म का हमें आना बहुत ज़रूर है लाइट टार्म अलजबिक एक्स्पेशन देखें दोस्तों लाइट टार्म हमेरे पास कौन से टार्म होते हैं लाइट टार्म वो टार्म होते हैं जिसमें वेरीबल सेम होता है और वेरीबल का एक्सपोनेंट भी या पावर भी सेम होता है तरक वो हम क्या लाहिक टर्म गोलते हैं देखें हमारे पास question है इगर 2x जाकिन 2x ये 2 जोई constant ये ये कोई माइन नहीं रखता सिर्फ ये variable का हमारे पास same होना जरूरी है है ये यहां पर x है यहां पर भी एक इन दौनों का हम लाइक टर्म बोल सकते हैं चोंके variable ताख्ञाबव विर्येबल का आधल भी सेंव है। दोस्रे question में आ है। 2x-square & 3x-square ढखिन दिसमों कि इधिर भी हमारे पास ले Easy देर भी papॉर भी यह मैंक ultimate टुरिग में तो यहे हमारे पात एक like term है तीसे कुस्चिन जाएं, इडर कांस्ट तो को है топ कि ग एक एक से और एक य है इडर एक सो है, हम इन दोनों को like term भोली सकें यह दोनो like term है।ые स्टप्राइब की यह दोनो like term है और यह दोनों like term है अब unlike term के तरफ आए, unlike term, the term of the algebraic expression, they do not possess the same variable with same exponent. अब unlike term एक एक इसा टर्म होता है, इसमें variable भी सेम नहीं होता है, ने भी या variable सेम भी होता है, लेकि उनका पावर सेम भी होता है, कभी वेरीबल सेम नहीं होता है, कभी उनका पावर सेम नहीं होता है. एथे हमारे पास ID है 4X or स्क्राइड़ 2 कंच इसका पावर . अगाहिए यह पास बना पास ep 3OTEdy की तरो सिझाए इसका इसका पावर 1 एसका अब तो देए इन डिफेंट पावर स्क्राइब यह हमारे पास अनलाइक टर्म है अब हमारे पास है 4x and 4xy इदर हमारे पास वेरियबल x है और इदर x और y है देखें वेरियबल सेम नहीं है इस वाजह से हमारे पास यह अनलाइक टर्म भी लाइक टर्म नहीं लेकिन दोसमें इसलिए जरूरी है लाइक टर्म और अनलाइक टर्म को पढ़ना लाइक टर्म को हम एड़ कर सकते हैं सब्ट्रेक कर सकते हैं इसकी बजाए अनलाइक टर्म को ना है हम सब्ट्रेक कर सकते हैं और ना हम एड़ कर सकते thank you get up next